आखिरकार उत्तर प्रदेश के लोग अब राहत की सांस ले सकते हैं। दो महिने की जानलेवा गर्मी के बाद प्रदेश में बारिश का दौर शुरू हो चुका है और थंडी हवाएं चलने लगी हैं। जानना चाहते हैं कैसे बदला सब कुछ चलिये जानते हैं। उत्तर प्रदेश की तप्ती धर्ती पर आखिरकार बून्दा बांदी का दौर शुरू हो गया है। थंडी हवाएं 30 से 40 किलोमीटर प्रती घंटे की रफ्तार से चल रही हैं, जिससे हीट वेव का कहर कम हो गया है। अब केवल कुछ चुनिंदा स्थानों पर ही हीट वेव का असर दिखाई दे रहा है। सबसे बड़ी बात यह है कि पूरे प्रदेश के तापमान में 5 डिग्री सेल्सियस की गिरावट आई है। अब प्रदेश का अधिक्तम तापमान 49 से 40 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच गया है, जबकि न्यूंतम तापमान 29 से 30 डिग्री सेल्सियस पर बना हुआ है। मौसम के सुहावने होने की वज़ा से एक बार फिर से लोग सडकों पर नजर आने लगे हैं, और सूने पड़े पार्क भी लोगों से गुलजार हो गए हैं। लखनव मौसम केंद्र की माने तो 22 जून यानी कल से प्रदेश में प्री मौनसून की बारिश का पूर्वानुमान है और 25 जून तक मौनसून प्रदेश में दस्तक दे देगा। इसके बाद पूरा प्रदेश सुहावने मौसम का आनन ले सकेगा और लोगों को गर्मी से राहत मिलेगी। इस बार अच्छी बारिश का भी पूर्वानुमान है जो किसानों के लिए अच्छी खबर है। इन जिलों में सुहावना रहेगा मौसम, लखनओ मौसम केंद्र के अनुसार, लखनओ, बारा बंकी, हरदोई, कानपुर शहर, कानपुर देहाद, लखीमपुर खीरी, गोरखपुर, बलिया, बहराइच, फतेहपुर, बांदा, सुल्तानपुर, फैजाबाद, फुरसत गं इस्ती में आज से बादलों की आवाजा ही लगी रहेगी, यहां का अधिक्तम तापमान 49 से 40 डिगरी सेल्सियस के बीच रह सकता है, जबकि नियूंतम तापमान 29 से 30 डिगरी सेल्सियस के बीच रहने का पूर्वानुमान है, इन जिलों में आज बून्दा बांदी हो सकती ह यहां का अधिक्तम तापमान 49 से 43 डिगरी सेल्सियस के बीच रहने का पूर्वानुमान है, जबकि नियूंतम तापमान 26 से 29 डिगरी सेल्सियस के बीच रहेगा, इन जिलों में रहेगी बादलों की आवाजा ही, उरई, हमीरपुर, बरेली, शाजहामपुर, नजीबाबाद, मुरादाबाद, मुजफ्फरनगर, मेरट, अलीगड, इतावा, आजमगड, नौइडा, गाजियाबाद, हापुड, सहारनपुर, बारा बंकी, कन्नौज और हरदोई में आज तापमान 49 से 41 डिगरी सेल्सियस के बीच रहने का पूरवानुमान है, यहां का नियोंतम तापमान 28 से 39 डिगरी सेल्सियस के बीच रहेगा और बादलों की आवाजाही भी बनी रहेगी, तो दोस्तों, उत्तर प्रदेश का मौसम अब सुहाना हो चला है, बारिश और ठंडी हवाओं का मजा लेने का समय आ लोकल 18 के लिए लखनाउ से अंजली सिंग राजपूत की रिपोर्ट